नमस्कार दोस्तों, Practice Wallah यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग Railway Group d 14 सितंबर 2022 सेकेंड शिफ्ट का ऑल सवाल हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। बिल्कुल दोस्तों आप सही सुने, 14 सितंबर 2022 सेकेंड शिफ्ट का ऑल सवाल हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो आप वीडियो को पूरा देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट हैं। आपके एग्जाम में इस वीडियो से सेम टू सेम सवाल देखने को मिलेगा। तो आप एक एक सवाल का इम्पोर्टेंट समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि यदि तार की लंबाई दोगुनी कर दी जाए और तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल आधा कर दिया जाए तो पदार्थ की प्रतिरोधकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो पदार्थ की प्रतिरोधकता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, यानी कि पदार्थ की प्रतिरोधकता अपरिवर्तित रहेगी। तो ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आर्य समाज के संस्थापक इनमें से कौन थे? तो आर्य समाज के संस्थापक जो हैं आपको दयानंद सरस्वती थे। कौन थे दोस्तों? तो आपको आर्य समाज के संस्थापक दयानंद सरस्वती थे। ऑप्शन चार जो हैं बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से किस अनुच्छेद में भारतीय राष्ट्रपति के निषेधाधिकार का वर्णन है? तो अनुच्छेद 111 में आपको भारतीय राष्ट्रपति के निषेधाधिकार का वर्णन है। किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 111 में है। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ रहा है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगी। दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि स्वपोषी अपने भोजन का संग्रहण किसके रूप में करते हैं? तो आपको स्टार्च के रूप में करते हैं। किसके रूप में करते हैं? तो आपको स्टार्च के रूप में। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सी धातु सर्वाधिक अभिक्रियाशील है? तो मैग्नीशियम धातु जो है आपको सर्वाधिक अभिक्रियाशील है। कौन सी धातु है? तो आपको मैग्नीशियम है। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा क्षेत्र क्षोभ मंडल को समताप मंडल से अलग करता है? तो आपको क्षोभ सीमा जो है आपको क्षोभ मंडल को समताप मंडल से अलग करता है। कौन करता है? तो क्षोभ सीमा करता है। ऑप्शन दो जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय उष्णकटिबंधीय मौसम विज्ञान संस्थान इनमें से किस शहर में स्थित हैं? तो आपको पुणे शहर में स्थित हैं। किस शहर में स्थित हैं? तो आपको पुणे शहर में। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पेंसिल को पानी में डुबाने पर क्या होता है? तो पेंसिल को पानी में डुबाने पर पेंसिल मुड़ी हुई दिखाई देती है। क्या होता है दोस्तों? तो पेंसिल मुड़ी हुई दिखाई देती है। ऑप्शन दो जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से किस तत्व में तीन कोश और दो संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं? चार ऑप्शन दिया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि किस तत्व में तीन कोश और दो संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो मैग्नीशियम तत्व में तीन कोश और दो संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं। किस तत्व में होते हैं? तो आपको मैग्नीशियम तत्व में। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि N2 के अणुओं में डैश होता है। N2 के अणुओं में क्या होता है? तो आपको नाइट्रोजन के दो परमाणुओं के बीच तिहरा बंध होता है। N2 के अणुओं में नाइट्रोजन के दो परमाणुओं के बीच तिहरा बंध होता है। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजन की मदद से पायरुवेट के विघटन के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड के कितने अणु बनते हैं? तो कार्बन डाइऑक्साइड के तीन अणु बनते हैं। कितने अणु बनते हैं? तो आपको कार्बन डाइऑक्साइड के तीन अणु बनते हैं। ऑप्शन दो जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विद्युत मोटर में डैश में रूपांतरण होता है। तो विद्युत मोटर में विद्युत ऊर्जा का यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरण होता है। विद्युत मोटर में विद्युत ऊर्जा का यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरण होता है। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ जैविक आवर्धन दर्शाता है? चार ऑप्शन दिया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सा पदार्थ जैविक आवर्धन दर्शाता है। तो रासायनिक कीटनाशक पदार्थ जो हैं आपको जैविक आवर्धन दर्शाता है। कौन सा पदार्थ दर्शाता है? तो आपको रासायनिक कीटनाशक पदार्थ जो हैं आपको जैविक आवर्धन दर्शाता है। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन सा आधुनिक आवर्त नियम है? चार ऑप्शन दिया है, इनमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सा आधुनिक आवर्त नियम है। तो आपको तत्वों के गुण उनके परमाणु क्रमांक के आवर्त फलन होते हैं, यही जो है आपको आधुनिक आवर्त नियम है। तो ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र का एक अजैविक घटक है। तो मृदा जो है आपको पारिस्थितिकी तंत्र का एक अजैविक घटक है। तो ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि राष्ट्रव्यापी दूध ग्रिड बनाने के लक्ष्य के तहत ऑपरेशन फ्लड का शुभ आरंभ किस वर्ष किया गया था? तो सन 1970 में किया गया था। किस वर्ष किया गया था? तो 1970 में। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बना नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि डैश एक उपयुक्त दर्पण होता है जिसे एक बिंदु पर सूर्य का प्रकाश केंद्रित करने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। तो अवतल दर्पण जो है एक उपयुक्त दर्पण होता है जिसे एक बिंदु पर सूर्य का प्रकाश केंद्रित करने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। कौन सा दर्पण है? तो आपको अवतल दर्पण है। ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि यदि किसी परिनालिका के फेरों की संख्या में वृद्धि होती है तो उसका डैश होता है, तो उसका चुंबकीय क्षेत्र जो है आपको बढ़ता है। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि किसी परिनालिका के फेरों की संख्या में वृद्धि होती है तो उसका डैश होता है, तो उसका चुंबकीय क्षेत्र बढ़ता है। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में प्रति वर्ष डैश को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो भारत में प्रति वर्ष 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। ऑप्शन दो जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत की किन दो भाषाओं को वर्ष 2008 में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया? तो कन्नड़ और तेलुगु भाषा को दिया गया। किस दो भाषाओं को दिया गया? तो आपको कन्नड़ और तेलुगु भाषा को। ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, इस शिफ्ट में इतना ही सवाल था। मैं उम्मीद करता हूं कि सारे सवाल आपको याद हो गया होगा। अगर आपको सारे सवाल याद नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। आपके एग्जाम में इस वीडियो से सेम टू सेम सवाल देखने को मिलेगा। ओके, मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए टेक केयर दोस्तों एंड बाय।